हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको कम तेल में कच्चे चावल और ताज़े हरे मटर का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनाने का तरीका बताऊंगा। इसे आप इजीली घर पे बना सकते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 2 कप चावल लिए हैं। इनका जो वेट है वो 400 ग्राम है। आप कोई भी राइस यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। चावलों को आपने अच्छी तरह से कम से कम 2 से 3 पानी से धो लेना है ताकि चावलों के बाहर से डस्ट वगैरह लगी हो वो अच्छी तरह से निकल जाए। तो इस तरह से मसल मसल के इनको कम से कम 3 बार धो लीजिए। इसके बाद आपने चावलों को ना कम से कम आधे घंटे के लिए भिगो के रखना है ताकि चावल अच्छी तरह से फूल जाएं, थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। अगर आप ये नाश्ता सुबह बनाएंगे तो आप इनको ओवरनाइट भिगो के भी रख सकते हैं और सुबह ग्राइंड कर सकते हैं। और 1 कप मैंने हरे मटर लिए हैं। मैं फ्रेश हरे मटर का यूज़ कर रहा हूँ, फ्रोजन का यूज़ भी कर सकते हैं। एक पैन में थोड़ा सा आपने ऑयल डालना है और इसके साथ में 1 चम्मच आप इसमें बारीक कटा अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड कर दीजिए। अदरक और हरी मिर्च को आपने थोड़ा सा पका लेना है यहाँ पे। इसके बाद आपने इसमें ना हरे मटर ऐड कर देने हैं और हरे मटर को कम से कम 2 से 3 मिनट तक आपने पका लेना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है यहाँ पे। जब तक हरे मटर चटकना शुरू ना हो जाए तब तक इनको पका लीजिए। इससे क्या होगा, इनका जो कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाएगा और आपका जो नाश्ता ना बहुत ही टेस्टी भी बनेगा। तो ये देखिए मटर यहाँ पे उछलना शुरू हो चुके हैं। थोड़ा सा मैं इसमें हरा धनिया भी ऐड कर रहा हूँ, इससे कलर अच्छा आएगा आपके नाश्ते में। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। धनिया को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो ये देखिए मटर को ठंडा होने दीजिए। जब तक मटर ठंडे हो रहे हैं तब तक आपने चावलों को ग्राइंड कर लेना है। देखिए 30 मिनट का देखिए चावलों का जो कलर है वो चेंज हो चुका है। इसके बाद आपने ना थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इनको ग्राइंड करना है। एकदम फाइन आपने इसका ना पेस्ट बना लेना है। तो देखिए थोड़े से मैंने इसमें चावल ऐड किए हैं, थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसके बाद इसको ना पीस लीजिए। तो पानी इतना डालना है कि आपके जो चावल है अच्छी तरह से पिस जाए यहाँ पे। तो ये देखिए इस तरह से थोड़े थोड़े चावल डालिए मिक्सी ग्राइंडर जार में और इसका एक थिक पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। इसके बाद आपने इसको एक ना बड़े से बाउल में निकाल लेना है। तो इसी तरह से आपने थोड़े थोड़े चावल ना ग्राइंड कर लेने हैं और ये देखिए थोड़ा सा पेस्ट ना चिपका रह गया मिक्सी ग्राइंडर जार में, तो इसी में बचे हुए चावल हैं वो ऐड कर देते हैं। तो पहली बार में मैंने थोड़ा सा ज़्यादा थिक पेस्ट बना के तैयार किया, अब थोड़ा पानी ज़्यादा ऐड करेंगे इसमें। तो जितने चावल है ना उसके लेवल में ही मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है और इसको भी ग्राइंड कर लेते हैं। इसका भी आपने वैसे ही एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है, ठीक है। तो सारे चावल देखिए मैंने ग्राइंड कर लिए हैं, इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्सी ग्राइंडर जार में थोड़ा पेस्ट चिपका रह जाएगा, थोड़ा सा आप उसमें पानी ऐड कीजिए, उसको भी अच्छी तरह से मिक्स करके डाल दीजिए। जो हरे मटर आपने ना सौते करके रखे थे वो भी आपने इसी तरह से ग्राइंड करने हैं। और जब आप इनको पीसेंगे ना तो इसमें भी थोड़ा सा ना पानी ऐड कर लेना है ताकि ये भी अच्छी तरह से पिस जाए यहाँ पे। तो 1 कप मैंने देखिए हरे मटर में भी पानी ऐड कर दिया है और इनको भी ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ आपको ना थोड़ा सा पीसने में टाइम लगेगा, इस ना डिश को बनाने में टाइम बहुत ही कम लगता है। तो ओके देखिए हरे मटर को भी मैंने अच्छी तरह से पीस लिया है। इनको भी आपने ना साथ में मिक्स कर देना है जो चावल आपने पीस के रखे होंगे, और थोड़ा सा आपने इसमें ना पानी ऐड कर लेना है। तो ये जो आपका मिक्सचर बनेगा, जो घोल बनेगा ना, ये ज़्यादा थिक बनाने की ज़रूरत नहीं है आपको यहाँ पे। फिर आपने आधा कप इसमें बेसन ऐड करना है, एक छोटा चम्मच तीखा करने के लिए chilli flakes ऐड कीजिए, एक चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है, थोड़ी सी sugar ऐड कीजिएगा, बिल्कुल थोड़ी सी। आधा चम्मच आप इसमें कुटी काली मिर्च ऐड कीजिए। इन सारे Ingredients को आपने अच्छी तरह से ना मिक्स कर लेना है। तो इतने घोल में आपके कम से कम पंद्रह uttapam जो है बनके तैयार हो जाएंगे। ये देखिए अच्छी तरह से आपने इनको ना मिक्स कर लेना है। तो क्या हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब इसमें ना अच्छी जाली लाने के लिए आपने क्या करना है, इसमें दही ऐड करना है। तो एक बड़ा चम्मच आप इसमें दही ऐड कर दीजिए। साथ में आपने ना आधा चम्मच इसमें baking soda ऐड करना है। बेकिंग पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं, पर अगर आपके पास baking soda हो तो उससे एक अच्छा स्पंज आता है इसमें। तो क्या देखिए baking soda और दही को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब दही क्यों डाला, baking soda ना दही के साथ ही जल्दी एक्टिवेट होता है, ठीक है। इसको 10 मिनट का रेस्ट दीजिए, तब तक आपने ना चटनी बनानी है। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया लिए, इसको अच्छी तरह से धो के मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल दिया है। दो इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे तीखा करने के लिए। थोड़ा सा आप इसमें fresh mint ऐड कीजिए और 100 ग्राम आपने इसमें ना दही ऐड करनी है। इसके साथ में आप इसमें नमक ऐड कीजिए, तो आधे से कम चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है। थोड़ी सी sugar ऐड करनी है आपने चटनी में, और इसके साथ में थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे और इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करना है। छोटा सा टुकड़ा मैंने इसमें अदरक ऐड किया है। इनको ना पीस लीजिए, एकदम फाइन आपने इसका पेस्ट बना लेना है। आपकी चटनी तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे ना uttapam बना लेते हैं। ये देखिए लैडल से आपने इस तरह से बैटर लेना है। पैन में हल्का सा ना ऑयल लगा लीजिए। पैन को ना ऑयल लगाने के बाद थोड़ा गर्म कर लेना है। जो एक्स्ट्रा ऑयल रहेगा उसको आप निकाल लीजिए। फिर आपने इसमें बैटर ऐड करना है। ये देखिए लैडल भर के डाल दीजिए इसमें। अगर छोटा पैन हो तो छोटे छोटे uttapam भी आप इसके बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से सारे पैन में मैंने बैटर को बिखेर दिया है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम करनी है, ऊपर से कवर कर दीजिए। कम से कम तीन से चार मिनट तक आपने इसको ना मीडियम फ्लेम में पकने देना है यहाँ पे। तो तीन मिनट हो चुके हैं और के देखिए ऊपर से जो बैटर है पूरी तरह से ना ड्राई हो चुका है। हल्का सा ऊपर आपने ऑयल लगाना है और इसके बाद आपने ना uttapam को पलटी कर देना है। अब दूसरी साइड से ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि ये uttapam जो है ना आराम से यहाँ पे पक चुका है एक साइड से, ऊपर से भी देखिए ड्राई हो चुका था। तो ऊपर से मैंने हाई फ्लेम में देखिए पका लिया है। गर्मा गर्म आप इनको ना चटनी के साथ सर्व करते जाइए। आप इस मिक्सचर के ना अप्पे भी बना सकते हैं अगर आपके पास अप्पे पैन हो तो। ये देखिए मैंने अप्पे पैन लिए, इसको जल्दी से गर्म कर लेते हैं। हल्का हल्का सा इसमें ना आपने ऑयल लगा देना है और ऑयल लगाने के बाद आपने इसमें थोड़ा थोड़ा करके ना बैटर डालना है। तो ज़्यादा नहीं भरना है, ज़्यादा भरेंगे ना तो ये फूलने के बाद अप्पे पैन से बाहर आना शुरू हो जाता है। तो ये देखिए सारे इसमें मैंने डाल दिया मिक्सचर को। ऊपर से आप इसको ना कवर कर दीजिए और आराम से इसको ना कम से कम तीन से चार मिनट तक पकने दीजिए। एक साइड से जैसे पक जाएगा इसके बाद आपने इनको ना पलटी कर देना। देखिए कितने अच्छी तरह से फूल चुके हैं। हल्का सा ऊपर ना ऑयल लगा दीजिए। जब आप इनको पलटी करेंगे तो हल्का सा ऑयल लगा के इनको पलटी करना है, ठीक है। और पलटी करने के बाद ना फिर से कवर कीजिए, दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से आप इनको पका लीजिए। तो आप इनको ना नारियल चटनी या फिर ना रेड चटनी होती है डोसा वाली, उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं mint chutney की जगह। तो ये देखिए अप्पे भी आपके तैयार हो चुके हैं। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.